नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का SAHITya JYOTI में। आज की इस वीडियो में हम लोग class 5 के EVS सब्जेक्ट के syllabus को देखेंगे, फर्स्ट Summative से लेकर थर्ड Summative तक, यानी कि फर्स्ट Summative, सेकंड Summative और थर्ड Summative, तीनों Summative के जो syllabus हैं यानी कि जो exam में आएगा वो हम लोग उस चैप्टर्स को जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं हमारा पर्यावरण, ठीक है, EVS सब्जेक्ट जो है class 5 में, उसमें यहाँ पर आप देखो फर्स्ट Summative का जो exam है उसमें आपके दो चैप्टर्स आने वाले हैं, पहला मानव शरीर और दूसरा भौतिक परिवेश। भौतिक परिवेश के अंतर्गत आपका आएगा मिट्टी, जल और जीव वैचित्र, इतना आपका फर्स्ट Summative में आने वाला है। फिर ये आपका सेकेंड Summative है। सेकेंड Summative के भीतर आपको पश्चिम बंगाल का सामान्य परिचय, पर्यावरण एवं संपदा और पर्यावरण एवं उत्पादन, ये चैप्टर्स आपके सेकेंड Summative में आएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपने फर्स्ट Summative और सेकेंड Summative का syllabus देखा। आइए अब हम थर्ड Summative का syllabus देखते हैं। थर्ड Summative में आप देख सकते हो मानव शरीर, ठीक है, जो आपके फर्स्ट Summative में भी था। इसके बाद पर्यावरण और वन, वनांचल, फिर पर्यावरण खनिज एवं शक्ति संपदा, पर्यावरण एवं परिवहन। परिवहन का मतलब आप जानते हैं आने जाने यातायात के जो संसाधन होते हैं उसे हम परिवहन कहते हैं। फिर जनजीवन एवं पर्यावरण, के बाद पर्यावरण एवं वायुमंडल, और फिर आखिरी का चैप्टर मानवाधिकार एवं मूल्यबोध। तो आप देख सकते हैं थर्ड Summative जो आपका फाइनल exam होगा उसके अंदर आपका 1 2 3 4 5 6 7 टोटल 7 चैप्टर्स आने वाले हैं थर्ड Summative के भीतर। ठीक है, तो आपको ये भी पता है कि थर्ड Summative जो exam होता है वो आपका थोड़ा ज़्यादा मार्क्स का होता है, लगभग 70 मार्क्स का होगा। ठीक है, जब 2025 में exam होगी उस समय। ठीक है, तो इसमें आपको ध्यान रखना है। अभी 2024 की अगर हम बात करें तो इसमें तो आपका 10, 20 और 50, ठीक है, फर्स्ट Summative 10 मार्क्स का, सेकंड Summative 20 मार्क्स का और थर्ड Summative जो है वो 50 मार्क्स का होगा। लेकिन अगर हम 2025 के exam की बात करें तो उसमें फर्स्ट Summative जो है वो 30 मार्क्स का, सेकंड Summative 50 मार्क्स का और थर्ड Summative हमारा 70 मार्क्स का होगा class 5 के लिए, सिर्फ class 5 के लिए यहाँ पर बात की जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको मैंने फर्स्ट Summative का syllabus भी बता दिया, सेकेंड Summative का भी बता दिया और ये आपका थर्ड Summative का जो syllabus है वो भी आपको बता दिया। तो आशा है कि इससे आपको अपनी तैयारी करने में बहुत ही लाभ पहुंचेगा और आप अपनी तैयारी को आगे रख पाएंगे, आगे आगे इन चैप्टर्स को पढ़ पाएंगे, समझ पाएंगे, जो कि आपको सीखने में मदद करेगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इससे आपको कोई लाभ पहुंचे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें और अपने दोस्तों से शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।